माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 20 अक्टूबर से 27 अक्टूबर तक के कुंभ राशि फल के बारे में। कुंभ राशि के लोगों के लिए ये सात दिन कैसे रहेंगे, इन सात दिनों में ग्रह नक्षत्रों की स्थितियाँ कैसी होंगी, कौन सा ग्रह राशि परिवर्तित करेगा, कौन से शुभ योग बनेंगे और वो आपकी दिनचर्या को किस तरह से प्रभावित करेंगे, जानेंगे सब कुछ विस्तार से। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन है, अगर चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। दोस्तों, ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है और अभी ये जो सप्ताह है ये नवदुर्गा का सप्ताह चल रहा है, यानी ये नवरात्रि का सप्ताह है। 20 अक्टूबर से 27 अक्टूबर तक की हम बात कर रहे हैं और इन दिनों में जो चंद्रमा की स्थिति होगी वो दसम भाव से शुरू होगी। दसवां, ग्यारहवां, बारहवां और पहला, ये चार भाव आपके सक्रिय अवस्था में होंगे। इस, इसके साथ ही इस सप्ताह में शुक्रदेव का गोचर भी होगा। शुक्र भी अपनी राशि परिवर्तित करेंगे और आपके अष्टम भाव में प्रवेश करेंगे। तो इस सप्ताह की शुरुआत से अगर बात करें तो चंद्रमा की स्थिति दसम भाव में होगी, जो कि आपके कर्म का भाव है और कर्म के स्वामी शनिदेव हैं, जो आपकी राशि के स्वामी हैं। तो ये जो स्थिति होगी यहाँ आपके दसवें भाव में, ये कुछ आप सीमाओं को तोड़कर कुछ नया करने की कोशिश करेंगे, यानी जो आपके बंधन है, जो आपकी आ, सीमाएं हैं, उन सीमाओं को तोड़कर आगे बढ़ेंगे, कुछ नया करने के लिए, कुछ आगे बढ़ने के लिए, कुछ कारोबार में नया करने के लिए। तो इस समय को आप अपने लिए एक कठिन प्रयासों का समय भी कह सकते हैं, साथ ही मेहनत का समय भी कह सकते हैं कि जब आप सीमाओं को तोड़ते हैं कुछ नया करने के लिए तो वहाँ मेहनत ज़्यादा करनी होती है और उस मेहनत के बल पर आप बहुत ही अच्छी सफलता भी पा सकते हैं। तो ये ऐसा समय होगा जब आपकी शुरुआत होगी तो आप अच्छी सफलता की तरफ बढ़ेंगे। इस दौरान आपके मन में किसी बात को लेकर थोड़ी उलझन भी रह सकती है, तो उस उलझन को सबसे पहले आपको सुलझाना है। मानसिक तनाव अगर होता है तो उसको दूर करना है ताकि आप अपने काम पर मन लगा सकें। आपका मन अपने काम से इधर उधर भी भटक सकता है, इसलिए स्थिति को आपको समझना होगा, स्थितियों को आपको अच्छे से देखना होगा। लेकिन यहाँ आपके लिए सप्ताह की शुरुआत से ही गुप्त स्रोतों के द्वारा धन लाभ के योग बने हुए हैं। धन लाभ होने का बड़ा अच्छा योग है। इस दौरान आपके कार्यक्षेत्र पर आपके वरिष्ठ अधिकारियों का संबंध अच्छा रहेगा, तो उनके लिए कार्यक्षेत्र में भी आपके लिए समय जो है काफ़ी अनुकूल रहेगा। अगर कुछ नया काम शुरू करना चाहते हैं और उसमें रुकावटें आ रही हैं तो उन रुकावटों को आपको तोड़ना होगा। अगर आप काम करना चाहते हैं तो आपको उसकी अच्छी नॉलेज है तो आपको उस काम पर ध्यान देना होगा और तभी आप आगे बढ़ पाएंगे। इसके बाद चंद्रमा राशि परिवर्तित करेंगे और आपके एकादश भाव में आ जाएंगे, जो कि लाभ का भाव है। तो ये समय आपके लिए हर तरह से लाभ दिलाने वाला होगा।
कोई पुराना आपका नुकसान था जो फ़ायदे में बदलता हुआ नजर आएगा। पुराने नुकसान से भी फ़ायदा होगा और जैसा कि कहा, गुप्त तरीकों से धन लाभ होने का योग है। ये जो गोचर की स्थिति होगी चंद्रमा की, ये आपके स्वास्थ्य के लिए थोड़ी ज़रूर परेशान कर सकती है। स्वास्थ्य संबंधी कुछ परेशानियां हो सकती हैं, जिसके लिए आपको योग, अध्यात्म, इन सभी चीज़ों का ध्यान अगर आप देंगे तो स्थिति जो है वो अच्छी रहेगी। इन चीज़ों से आप कई तरह की परेशानियों को दूर कर सकते हैं। ससुराल पक्ष से लाभ मिलने का योग है या कोई भेंट मिलने का योग है। कार्यक्षेत्र में भी आपके अधिकारियों से अच्छे संबंध बने रहेंगे। इसके बाद चंद्रमा द्वादश भाव में चले जाएंगे। द्वादश भाव जो कि व्यय का भाव होता है और यहाँ सफलता पाने के लिए मेहनत आपको ज़्यादा करनी होगी। कभी-कभी ऐसी स्थिति हो जाती है कि आप किसी बात को लेकर दुविधा में फंस जाते हैं, जहाँ निर्णय लेने में परेशानी आती है। तो ऐसी स्थिति में आपको सोच समझकर ऐसी स्थिति से बाहर निकलना है। खर्चों में इस दौरान बढ़ोतरी होती हुई दिख रही है। सेहत का भी ध्यान रखना होगा। कोई स्टार्टअप आप शुरू करना चाहते हैं तो ज़रूर करें, सफलता मिलेगी। इस दौरान आप जितना अधिक संयम रखेंगे, जितना अधिक आप धैर्य रखेंगे, उतना आपके लिए अच्छा होगा और हर तरह की परेशानियां इन कामों से स्वतः ही समाप्त हो जाएंगी। दाम्पत्य जीवन के लिए ये पूरा सप्ताह अच्छा रहेगा। प्रेमी प्रेमिका के लिए भी ये समय काफ़ी अच्छा रहेगा। एक सुखद सप्ताह आपके लिए कहा जा सकता है। आर्थिक स्थिति अच्छी रहेगी और आप उसे और अच्छा बेहतर बनाने के लिए प्रयास करेंगे। आपके विचारों को अभिव्यक्ति मिलेगी। अपने विचारों को स्पष्टता से करने की आप कोशिश करेंगे। लोग वही समझेंगे जो आप उनसे कहना चाहते हैं, ऐसे आपके विचार होंगे। लेकिन किसी भी तरह की अनावश्यक बहस या किसी भी तरह की गलतफहमी से बच कर रहें, वरना किसी भी तरह की गलतफहमी आपके जीवन में कुछ उथल-पुथल मचा सकती है। पारिवारिक जीवन अच्छा रहेगा। रिश्तेदारों के साथ आपका इसमें मुलाकात हो सकती है। रिश्तों में सामंजस्य बना रहेगा। सामाजिक और कूटनीतिक कुशलता आप इस समय बनाकर रखेंगे और इसका लाभ आपको अपने जीवन के हर पहलू में दिखाई देगा। इस सप्ताह में आपके आय में वृद्धि होने के योग हैं आपकी मेहनत के बल पर, और आपकी लोकप्रियता भी इस दौरान बढ़ी रहेगी। ये जो समय होगा आपको कुछ थोड़ा भावुक भी कर सकता है। आपके करियर में कुछ उत्साहवर्धक परिणाम भी देखने को मिलेंगे। नए उद्यमों में प्रवेश करने का मौका भी मिलेगा। जो मीडिया से जुड़े लोग हैं उनके लिए बहुत अच्छा ये समय है। विशेष लाभ के संकेत मिल रहे हैं उन लोगों के लिए, मीडिया के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं अगर आप। सप्ताह का जो मध्य समय होगा वहाँ इन लोगों को ज़्यादा सफलता मिलेगी। सप्ताह के अंत में जब चंद्रमा राशि बदलेंगे और राशि बदलकर आपके प्रथम भाव में आ जाएंगे तो आपका कुछ ऐसे कामों में मन लगेगा जो फालतू के काम आप हो सकते हैं, वो ऐसे काम हो जिनमें आप अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं, तो ऐसी चीज़ों को आप अवॉइड करें।
शुक्र भी इस सप्ताह के मध्य में आपके अष्टम भाव में गोचर करेंगे, तो शुक्र आपके लिए कई तरह के परिवर्तन आपके जीवन में देंगे। एक तो कुछ नया अगर आप शुरू करना चाहते हैं तो उसके लिए काफ़ी अच्छा ये समय रहेगा। व्यापारियों के लिए थोड़ी सी चिंता ज़रूर रह सकती है, किसी काम को लेकर हो सकता है काम ना बन पाए, बना बनाया प्लान कैंसिल हो जाए, ऐसा हो सकता है। निजी कार्यों में आपके लिए समय अच्छा रहेगा, लेकिन साथ ही ये नवदुर्गा का पर्व भी चल रहा है। माँ दुर्गा की इस समय सप्तमी, अष्टमी और नवमी, ये जो तिथि महत्वपूर्ण होती है ये भी इन दिनों में रहेंगी। 24 और 25 अक्टूबर का जो दिन है ये आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण दिन है। बहुत अच्छे योग भी इन दिनों में बन रहे हैं। इन दिनों में माँ दुर्गा की पूजा अर्चना करना और कंजकों को आपको भोजन कराना, दक्षिणा देना, वो आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद रहेगा, काफ़ी अच्छा रहेगा। परिवार में खुशियाँ भी रहेंगी, आपके घर परिवार में सकारात्मकता रहेगी, नकारात्मकता दूर हो जाएगी। विद्यार्थियों की यदि बात की जाए तो विद्यार्थियों के लिए भी ये समय अनुकूल रहेगा। आपका जो मन है वो काफ़ी एकाग्र हो रहेगा। एकाग्र होकर आप अपनी पढ़ाई पर आ, काम कर सकते हैं, तो उनके लिए भी ये समय जो है काफ़ी अच्छा रहेगा। यदि आप कुछ ऐसे कामों से जुड़े हुए हैं, दलाली या किसी एजेंसी में आप काम करते हैं, तो उनके लिए थोड़ी चुनौतियां ज़रूर रह सकती हैं। उनको इस समय संयम से पेश आना होगा, तब जाकर आपको कुछ काम में आपको राहत मिलती हुई नजर आएगी। इस सप्ताह आप एक चीज़ का ध्यान रखें, नकारात्मक विचारों से दूर रहें और ऐसे लोगों से भी दूर रहें जो नकारात्मक विचार आपके अंदर डालते हैं। बाकी आपके लिए इस आ, समय, इस सप्ताह में शुक्रवार का दिन बहुत शुभ रहेगा और सात अंक आपके लिए बेहद शुभ रहेगा। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।